Very good evening guys, welcome back in ACC Deffence Academy. तो आज हम आपके लिए GENERAL SCIENCE के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs लाए हैं, जो कि ACC 130 के लिए, एफ कैट के लिए, या अगर आप अग्निवीर एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ठीक है, तो सीधे आते हैं फर्स्ट स्लाइड पे। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, where is the headquarter of DRDO? DRDO के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? ठीक है ना, यहाँ पे इसका आंसर रहेगा न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली में डीआरडीओ के हेडक्वार्टर हैं। इसके अलावा भी मैं यहाँ पे आपको थोड़ी सी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दूंगा। डीआरडीओ है क्या? डीआरडीओ है defence research and development organisation. ठीक है, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है और ये किसके अंडर आती है? ये आती है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर आती है। और इसकी फॉर्मेशन हुई थी 1958 में। और इसके चेयरमैन कौन है करंट? इसके करंट चेयरमैन है डॉक्टर समीर वी कैमट। ठीक है, उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Where is Vikram Sarabhai space centre? Vikram Sarabhai space centre कहाँ पे है? तो इसका आंसर है तिरुवनंतपुरम में। ठीक है, और अगर यहाँ पे तिरुवनंतपुरम नहीं होता तो वही यहाँ पे आप केरला आंसर मार्क कर सकते थे, क्योंकि तिरु-, तिरु-, तिरुवनंतपुरम क्या है, ये लार्जेस्ट सिटी है केरला की। ठीक है, तो हमें यहाँ पे एक्चुअली पूछा हुआ कि विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ है, तो इसका सही आंसर रहेगा तिरुवनंतपुरम। ठीक है, और विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर की फॉर्मेशन कब हुई थी? 1963 में। और ये लीडिंग सेंटर है किसका? इसरो का। ठीक है, इसरो क्या है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, और इसके चेयरमैन कौन है, सॉरी डायरेक्टर कौन है विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के? इसके डायरेक्टर हैं यूनिकृष्णन नायर। ठीक है, और चेयरमैन ऑफ इसरो, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। इसरो के चेयरपर्सन कौन है? एस सोमनाथ। ठीक है, करंट इस टाइम चेयरपर्सन है इसरो के एस सोमनाथ। ठीक है, उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which among the following is measured by an odometer? तो ओडोमो-, ओडोमीटर से किसको मेजर किया जाता है? ओडोमीटर हमारे पास एक इंस्ट्रूमेंट होता है। ठीक है, ओडोमीटर से किसको मेजर किया जाता है? Answer is distance. Distance को मेजर करने के लिए ओडोमीटर का यूज़ किया जाता है। ठीक है, इसके अलावा हमारे पास, अ, बाकी ऑप्शंस हैं प्रेशर, जैसे प्रेशर है, प्रेशर को मेजर करने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है? आंसर इज बैरोमीटर। ठीक है, हाइट को मेजर करने के लिए स्टेडियोमीटर का यूज़ किया जाता है। देन वेलोसिटी को मेजर करने के लिए एनीमोमीटर का यूज़ किया जाता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ, यहाँ से चार क्वेश्चन बन रहे हैं। ठीक है, उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Who invent, who invented transformer? Transformer को किसने इन्वेंट करा था? तो ये ट्रांसफार्मर को इन्वेंट करा था फैराडे ने। कब करा था इन्होंने, इन्होंने इन्वेंट? अगस्त 1831 में। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
यहाँ पे इमेजेस के थ्रू आपको शो भी हो रहा है, तो इससे आपको चीज़ें थोड़ी सी याद रहेंगी। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which of the following is an insulator. तो यहाँ पे हमें पूछा कि इंसुलेटर कौन सा है इनमें। अब इंसुलेटर होता क्या है? इंसुलेटर हमारे पास वो सब्सटेंसेस या वो मटेरियल होते हैं जो करंट को अलो नहीं करते, ठीक है ना, करंट को कंडक्ट नहीं होने देते, ठीक है। तो यहाँ पे rubber is an insulator, rubber insulator होता है, वो करंट को अलो नहीं करता, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास कार्बन, सिल्वर, कॉपर, ये हमारे पास क्या होते हैं, ये कंडक्टर होते हैं। और यहाँ पे हमें बताया है कि इंसुलेटर और कौन-कौन से होते हैं। ऐसे रबड़ हमारे पास इंसुलेटर है, ग्लास हमारे पास इंसुलेटर होता है, ऑयल हमारे पास इंसुलेटर होता है, डायमंड हमारे पास इंसुलेटर होता है, और ड्राई वुड ये भी हमारे पास इंसुलेटर होता है, ठीक है। ये करंट को अलाउ नहीं होने देते अपने आप में से, ठीक है। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, one ohm is equal to, one ohm किसके इक्वल होता है भाई? वन ओहम किसके इक्वल होता है? वन ओहम इक्वल होता है one volt upon one ampere, ठीक है। अब वन ओहम होता क्या है भाई? वन ओहम हमारे पास सबसे पहले ओहम क्या होता है? ओहम होता है इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस को मेजर करने का यूनिट, ठीक है। ओहम क्या होता है? रेजिस्टेंस को मेजर करने का यूनिट, ठीक है। उसके बाद वन ओहम किसके इक्वल होता है? किसी भी सब्सटेंस में से जब वन एम्पियर करंट को पास किया जाता है और साथ में उसका पोटेंशियल डिफरेंस वन वोल्ट हो, तो उससे जो रेजिस्टेंस मिलता है उसे वन ओहम बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ओहम लॉ भी बताया गया है। ओहम लॉ क्या कहता है कि रेजिस्टेंस किसके इक्वल होता है? वोल्टेज अपॉन करंट के, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पूछा था वन ओहम किसके इक्वल होता है, तो one volt upon one ampere, okay. Next question है which of the following are resistors. तो इनमें से रजिस्टर कौन कौन सा है ये पूछा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास silver, copper, aluminium, all of the above यहाँ पे सही आंसर है। लेकिन इससे पहले रजिस्टर होते हैं क्या? रजिस्टर हमारे पास वो मटेरियल या डिवाइसेस जो करंट को अलो नहीं करते, ठीक है। तो सिल्वर भी रजिस्टर होता है, कॉपर भी रजिस्टर होता है, एल्यूमिनियम भी रजिस्टर होता है। तो ये हमारे पास सभी रजिस्टर के ऑप्शंस थे, क्योंकि देखो भाई रजिस्टर में आप सिल्वर, कॉपर या एल्यूमिनियम वायर्स को आप, अ, हैंड से टच कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि वो, अ, ये रजिस्टर्स होते हैं, ठीक है। क्योंकि इसमें अगर करंट भी कैरी हो रहा हो, करंट करंट कैरी हो रहा हो तो आप उसको टच कर सकते हो, क्योंकि ये रजिस्टर्स होते हैं, ये करंट को अलाउ नहीं करते, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following factors affect resistance of a conductor. इनमें से कौन से फैक्टर्स हैं जो रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर को इफेक्ट करते हैं, ठीक है। इनमें से कौन सा फैक्टर है? एक तो लेंथ ऑफ कंडक्टर, किसी भी सब्सटेंस या किसी भी मेटल की जितनी लेंथ होगी उतना ही वो रेजिस्टेंस को ऑफर करेगा, तो लेंथ ऑफ कंडक्टर पे भी डिपेंड करता है। उसके बाद टेम्परेचर ऑफ कंडक्टर, कंडक्टर का जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा वो उतनी ही रेजिस्टेंस ऑफर करेगा, ठीक है। उसके बाद मटेरियल ऑफ कंडक्टर, ठीक है, मटेरियल ऑफ कंडक्टर, ऐसे हमारे पास काइंड ऑफ मटेरियल, जैसे हमारे पास आयरन होता है, कॉपर होता है, एल्यूमिनियम होता है, अलग अलग मेटल्स होते हैं। तो आयरन क्या करता है, ये ज़्यादा रेजिस्टेंस ऑफर करता है as compare to copper and aluminium, इसलिए कॉपर और एल्यूमिनियम वायर्स का यूज़ किया जाता है घर में, ठीक है। आयरन का यूज़ नहीं किया जाता क्योंकि ये ज़्यादा रेजिस्टेंस ऑफर करेगा और ज़्यादा रेजिस्टेंस ऑफर करेगा तो करंट कम अलो करेगा, ठीक है। तो हाँ, तो रेजिस्टेंस होता क्या भाई, रेजिस्टेंस अपोजिट फोर्स होती है जो क्या करती है, करंट को अलो नहीं होने देती, जो क्या करती है, करंट के अपोजिट वर्क करती है, तो उसे हम रेजिस्टेंस बोलते हैं। तो ये सारे फैक्टर्स रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर को इफेक्ट करते हैं, लेंथ भी करती है, टेम्परेचर भी करता है और मटेरियल ऑफ कंडक्टर भी करता है। तो ऑल ऑफ द अबव यहाँ पे आंसर रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर। अब रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर क्या है, अपोजिट फोर्स है जो करंट के अपोजिट वर्क करती है। तो रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन के, ठीक है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन के। अगर आप एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम होगा तो रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, और अगर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज़्यादा होगा तो रेजिस्टेंस कम होगा। तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं एक दूसरे के। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a current detecting instrument. Current को डिटेक्ट करने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करा जाता है? तो इसका सही आंसर है गैल्वेनोमीटर। करंट को डिटेक्ट करने के लिए गैल्वेनोमीटर का यूज़ किया जाता है और करंट को मेज़र करने के लिए एमीटर का यूज़ किया जाता है, ठीक है। इन दोनों में डिफरेंस है, मेज़र करने के लिए एमीटर का यूज़ किया जाता है और डिटेक्ट करने के लिए गैल्वेनोमीटर का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे सही आंसर था गैल्वेनोमीटर, ठीक है। और इसके साथ ही मैं आपको ये बता दूँ कि अगर आपको ACC 130 में इनरोल होना है तो भाई सीरियसली अगर आप प्रिपरेशन शुरू करना चाहते हैं ACC 130 की, जो कि आपका एग्ज़ाम 1 फरवरी 2024 में है, ठीक है। अगर आप अभी से प्रिपरेशन शुरू करना चाहते हो, थोड़ा थोड़ा टाइम दे के आप चीज़ों को अच्छे से पढ़ना चाहते हो और 2 और 3 रिविजन्स करना चाहते हो, और साथ में बड़ी बात अगर आप 500 Ranking में आना चाहते हो भाई, तो अभी से आप प्रिपरेशन शुरू कर लो, ठीक है ना। आपको इंडिपेंडेंस डे ऑफर भी अभी तक चल रहा है, तो इसमें आपको 30% ऑफ मिलेगा, ठीक है ना। काफ़ी डिस्काउंटेड रेट पे चल रहा है और ऐसे भी, अ, सबसे डिस्काउंटेड रेट में आपको पहले भी ये ऑफ़र मिल रहा था, ठीक है ना। ये आपको प्राइस मिल रहा था कोर्स का सबसे डिस्काउंटेड प्राइस पूरे इंडिया में, लेकिन इसमें और 30% आपको ऑफ मिल रहा है। तो अगर आप कोर्स में सीरियसली प्रिपरेशन शुरू करना चाहते हैं भाई, तो अभी से आप इसमें इनरोल हो जाइए, ठीक है। चलो मैं यहाँ पे नेक्स्ट बताता हूँ, वीडियो कंटिन्यू करते हैं हम। रियोस्टैट, उसके बाद rheostat is the other name. Rheostat का दूसरा नेम क्या होता है, ठीक है। रियोस्टैट का दूसरा नेम क्या होता है? <clears throat> सबसे पहले रियोस्टैट भाई होता क्या है, रियोस्टैट एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो इलेक्ट्रिक करंट को कंट्रोल करता है। कैसे करता है वो कंट्रोल? रेजिस्टेंस को वैरी करके, ठीक है ना। अगर वो रेजिस्टेंस को कम रखेगा तो इलेक्ट्रिक करंट ज़्यादा लो होगी, और अगर वो रेजिस्टेंस को ज़्यादा करेगा तो इलेक्ट्रिक करंट क्या होगी, कम होगी। तो रियोस्टैट क्या करता है, इलेक्ट्रिक करंट को कंट्रोल करता है, रेजिस्टेंस को वेरी करके, तो इसलिए इसको वेरिएबल रेजिस्टेंस भी कहा जाता है। किसको? रियोस्टेट को। तो यहाँ पे इमेज शो हो रही है रियोस्टेट की। ये चीज़ें आपको रिमाइंड करने में याद, आसानी से आप चीज़ों को याद रख पाओगे इमेज के थ्रू, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the SI unit of resistance. Resistance का एसआई यूनिट क्या होता है? तो इसका आंसर है ओहम, ठीक है। इससे पहले भी मैंने आपको बताया कि रेजिस्टेंस को मेजर करने का यूनिट क्या होता है, ओहम, ठीक है। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, name a device used for the magnification of object. Object की मैग्नीफिकेशन के लिए किस डिवाइस का यूज़ किया जाता है? तो इसका आंसर है बिनोकुलर्स, ठीक है। ये हमारे पास एक इंस्ट्रूमेंट होता है, ये हमारे पास एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि डिस्टेंट ऑब्जेक्ट को देखने के लिए यूज़ किया जाता है। तो मैग्नीफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्ट के लिए बाइनोकुलर्स का यूज़ किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, name a device which use to convert mechanical energy into electrical energy. कौन सा डिवाइस मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है? तो इसका सही आंसर है डायनामो, ठीक है। डायनामो क्या करता है? मैकेनिकल को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, name a device through which the truthness of a human being is examined. किसी इंसान की सच्चाई को बाहर निकालने के लिए किस डिवाइस का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर है पॉलीग्राफ, ठीक है ना। और पॉलीग्राफ से कैसे किया जाता है भाई? ये साइकोलॉजिकल रीडिंग के थ्रू किया जाता है, ठीक है। उस साइकोलॉजिकल रीडिंग के थ्रू उसको एग्जामिन किया जाता है, उसकी हार्ट हार्ट बीट चेक करी जाती है, उसकी स्वेटिंग चेक करी जाती है, उसके एक्सप्रेशन चेक करे जाते हैं। तो उससे क्या करा जाता है, उसमें से उसकी ट्रूथनेस को बाहर निकाला जाता है। तो इस डिवाइस का नाम क्या होता है, ऐसे इंस्ट्रूमेंट का क्या नाम होता है, पॉलीग्राफ। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which device is use to measure the intensity of earthquake. Earthquake की इंटेंसिटी को मेजर करने के लिए किस डिवाइस का यूज़ किया जाता है? तो इसका आंसर है सिस्मोग्राफ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सिस्मोग्राफ, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following device convert chemical energy into electrical energy. इनमें से कौन सा डिवाइस है जो केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है? तो इसका आंसर है बैटरी, ठीक है। थोड़ा सा बेसिक क्वेश्चन है। बैटरी क्या करती है, जनरली आपके घर में भी यूज़ होती है, ये केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है joule. Joule is the unit of, joule किसका यूनिट होता है? तो जूल यूनिट होता है वर्क का, ठीक है। जूल यूनिट होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जूल यूनिट होता है वर्क का। और जूल किसके इक्वल होता है? One joule equal to K G metre square upon second square, okay. आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, what is the small smallest unit of power. Smallest unit of power क्या होती है, ठीक है ना। पावर का सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट कौन सा होता है, ये पूछा हुआ है। तो इसका सही आंसर रहेगा, आप करेक्ट कर लेना इसको, यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, milliwatt is the smallest unit of power, ठीक है। इसके अलावा एसआई यूनिट क्या होता है पावर का, वाट होता है। लेकिन यहाँ पे अगर हमें पूछा कि स्मॉलेस्ट यूनिट पूछा हुआ है पावर का, तो यहाँ पे सही आंसर मिली वाट आएगा।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है एन इंसिडेंट रे इज़. यहाँ पे आपको देखो एक क्या करा है, सरफेस बनाया है, सरफेस से क्या हो रहा है कि इंसिडेंट रे स्ट्राइक कर रही है और वो स्ट्राइक करके देन रिफ्रैक्ट हो रही है, ठीक है ना। तो हमें पूछा है कि इनमें से इंसिडेंट रे कौन सी होती है, ठीक है ना, इंसिडेंट रे कौन सी होती है। तो इंसिडेंट रे वो रे होती है जो मिरर पे स्ट्राइक करती है या मिरर सरफेस पे स्ट्राइक करेगी, ठीक है ना। The ray of light which falls on the mirror surface, जो स्ट्राइक करेगी उसे हम क्या बोलेंगे, इंसिडेंट रे बोलेंगे, और जो स्ट्राइक होने के बाद देन रिफ्रैक्ट हो जाएगी तो उसे हम रिफ्रैक्टेड रे बोलेंगे। देखो यहाँ पे इमेज में आपको शो हो रहा है, ठीक है, उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम रिफ्रैक्टेड रे बोलेंगे। और वो रे जो 90 डिग्री का एंगल फॉर्म करेगी सरफेस के साथ उसे हम नॉर्मल बोलते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, देखो यहाँ पे नॉर्मल और इंसिडेंट रे के साथ एक एंगल बन रहा है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, उसे एंगल ऑफ इंसिडेंस कहा जाता है। किसे कहा जाता है, इंसिडेंट रे और नॉर्म नॉर्मल रे में क्या होता है, इंसिडेंट रे और नॉर्मल में जो एंगल बनता है उसे एंगल ऑफ इंसिडेंस कहा जाता है, और नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड रे में जो एंगल बनता है उसे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कहा जाता है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यही क्वेश्चन से हमारे भाई इस वीडियो में हमने फिजिक्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ देखे, और साथ ही में मैं यहाँ पे चीज़ों को एक बार फिर से बताऊँ कि इस इसमें अगर आपको इनरोल होना है तो थर्टी परसेंट आपको ऑफ मिलेगा। ACC 130 में अगर आपको इनरोल होना है, सिंपली आपको क्या करना है, कूपन यूज़ करना है इंडिया थर्टी, ठीक है ना। और कोर्स में इनरोल होने के लिए आपको इस नंबर पे हमें मैसेज करना है eight one two zero seven four five nine double six. इस कोर्स में आपको क्या क्या मिलेगा, फुल पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, उसके बाद आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी रात नौ से ग्यारह बजे तक, देन आपको डेली लाइव क्लासेस मिलेंगी नौ से ग्यारह तक, उसके बाद आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे, सॉल्व प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। और जो भी कैंडिडेट्स थोड़े से वीक कैंडिडेट्स के लिए क्या होगा कि उनके लिए अलग से पर्सनल क्लासेस रहेंगी, उनके थोड़ी सी उनको स्ट्रेटजी प्रोवाइड करवाई जाएगी, ठीक है ना। और बड़ी बात यह है कि भाई एक तो आपको डिस्काउंटेड रेट में ये इस टाइम कोर्स मिलेगा जो कि लिमिटेड टाइम के लिए है, ठीक है ना। लिमिटेड टाइम के लिए आपको थर्टी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। उसके बाद आपकी ड्यूटी टाइम को एडजस्ट करते हुए, ठीक है ना, मोस्टली कैंडिडेट हमारे पास ड्यूटी पर्सन होंगे तो वो आ, उनके टाइम को एडजस्ट करते हुए रात को नौ से साढ़े ग्यारह तक क्लासेस रहेंगी, ठीक है ना। और साथ ही में आपको पर्सनल गाइडेंस भी प्रोवाइड करी जाएगी किस तरह से चीज़ों को करना है, ठीक है। और प्ले स्टोर से जाके आप हमारी ACC Deffence Academy की एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप किसी रीज़न से रात को नौ से ग्यारह बजे जो लाइव क्लासेस रहेंगी अगर आप नहीं जुड़ पाते हो किसी रीज़न से, तो आप उनकी वीडियोज़ को बाद में भी आप इजीली देख सकते हो, जो कि आपको ACC Deffence Academy की ऐप पे मिलेंगी, ठीक है। तो यही था कोर्स के रिलेटेड। और साथ ही में अगर आप बुकलेट्स ऑर्डर करना चाहते हैं तो वो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए यही था, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।